भिगोकर खून में वर्दी कहानी दे गए अपनी, मोहब्बत मुल्क की सच्ची निशानी दे गए अपनी, मनाते रह गए वैलेंटाइन डे यहाँ हम तुम, वहाँ कश्मीर में सैनिक जवानी दे गए अपनी। कश्मीर में कल चौदह फरवरी को हुए कायराना कायराना आतंकवादी हमले में शहीद हुए हमारे सभी जवानों को मैं शत शत नमन करता हूँ, प्रणाम करता हूँ। आज का हमारा वीडियो उन्हीं को लेकर के है। ये वीडियो मैं उन्हीं को समर्पित करता हूँ। साथ ही ए, कल से मैं जो फेसबुक पे, सोशल मीडिया पे, व्हाट्सएप पे और अन्य सोशल साइट जितनी भी हैं उन पे बहुत सारी चीज़ें मैंने देखी और बहुत सारे कमेंट थे, बहुत सारी ऐसी चीज़ें मैंने देखी कि मुझे लगा कि इस पे मुझे कुछ बात करनी चाहिए। कुछ लोगों का भ्रम है उसको दूर करने का मैं प्रयास करूँगा, दार्शनिक पक्ष रख करके कि हम किस दर्शन को मानते हैं, हमारी मान्यताएं क्या हैं और ये शोक का विषय है या हर्ष का विषय है, इसके ऊपर भी मैं बात करूँगा। तो सबसे पहले मैं आप सभी का स्वागत करता हूँ। कल चौदह फरवरी थी और सब लोग अपने अपने काम में व्यस्त थे। कुछ लोग वैलेंटाइन डे सेलिब्रेट कर रहे थे और कुछ लोग वहीं पर कश्मीर में अपने जीवन का सर्वोच्च बलिदान दे रहे थे। सर्वोच्च बलिदान यानी कि अमर होना, शहीद होना, अपने प्राणों को न्यौछावर कर देना अपने देश की रक्षा के लिए, आन बान और शान के लिए। जब भी कोई सैनिक फौज में, पैरामिलिट्री फोर्सेज में, पुलिस में कहीं भी वो भर्ती होता है, कहीं वो सिलेक्ट होता है, तो उसका एक उद्देश्य होता है जीवन का कि मैं अपने देश की रक्षा और सुरक्षा के लिए, अपने प्राणों को न्यौछावर करने के लिए सदैव तत्पर रहूँगा, ऐसी वो प्रतिज्ञा करता है। और बहुत खुशनसीब होते हैं वो व्यक्ति जिनके हिस्से में ये मुकाम आता है। अपने प्राणों का को न्यौछावर करना, जीवन का सर्वोच्च बलिदान करना, मैं ये समझता हूँ कि ये बहुत ही बड़ी एक बात होती है। इसको मैं गीता से लिंक करके आपको बताना चाहता हूँ। कल मैंने भी एक पोस्ट डाली थी, शेयर किया था, और चूँकि मैं अभी गीता पे कमेंट्री कर रहा हूँ, गीता का भाष्य कर रहा हूँ, तो कल मैं सौभाग्यवश दूसरे अध्याय के बत्तीसवें सूत्र को लिख रहा था और ये जब घटना घटी तभी मैं उस सूत्र को लिख रहा था। उस सूत्र का जो भावार्थ है मैं आपको समझाना चाहता हूँ। उस जो सूत्र का भावार्थ है वह है कि जब किसी क्षत्रिय व्यक्ति को, जिस किसी योद्धा को बिना कोई प्रयास किए, बिना प्रयत्न किए, बिना कोशिश किए युद्ध प्राप्त हो जाता है, वह युद्ध उस क्षत्रिय का के लिए स्वर्ग का दरवाजा खोल देता है, स्वर्ग के द्वार खोल देता है।
वो बहुत ही भाग्यशाली होते हैं वह क्षत्रिय, जिनको ऐसा सौभाग्य होता है। उनको बड़ा भाग्यशाली बताया है। कल का कल का जो वाक्य है और ये कल जो मैं सूत्र को डिफाइन कर रहा था गीता के दूसरे अध्याय के बत्तीसवें श्लोक को, ये बिल्कुल सटीक बैठता है उस पर क्योंकि युद्ध करने नहीं जा रहे थे हमारे सैनिक, वो एक नॉर्मल रूटीन पे जा रहे थे। किसी ने कायराना तरीके से, किसी ने कायराना हमला किया और वो शहीद हो गए। यानी कि युद्ध की इच्छा नहीं थी, युद्ध को के लिए प्रयास नहीं किया, युद्ध के लिए कोई कोशिश नहीं की तो भी उनको युद्ध प्राप्त हो गया और जो अपने जीवन का सर्वोच्च बलिदान वो दे करके चले गए। तो इसलिए कहा कि वो स्वर्ग का द्वार खोल देता है उन क्षत्रिय व्यक्तियों के लिए और बहुत ही भाग्यशाली होते हैं। तो मैं उन सबको इसलिए सत सत नमन करता हूँ हमारे वीर सैनिकों को और उनके परिवार के साथ खड़ा रहने के लिए मैं आप सबको भी प्रेरित करूँगा। मैं खुद भी इस प्रयास को करूँगा कि जो शहीदों का परिवार है, जो शहीदों के जो आश्रित हैं, उनका सदा सम्मान आप करें। सरकारों को भी सम्मान करना चाहिए और हम सबको भी उनका सम्मान करना चाहिए। उनको एक, हमें एक एहसास दिलाना चाहिए कि उनके जो व्यक्तियों ने शहादत दी है हमारे देश के लिए, हम सबके लिए दी है, तो शहीद का परिवार केवल शहीद का नहीं रहता, उस हम सबका हो जाता है। एक बात तो ये रही। दूसरी बात, बहुत सारे व्यक्ति कल बहुत दुखी थे, कुछ आक्रोशित थे, आक्रोश में कुछ कुछ बोल रहे थे। मैं बहुत सारा देख रहा था, सब जगह पूरा टीवी पे, सोशल मीडिया पे केवल और केवल ये जो कश्मीर का जो हमला है इसकी ही भर्त्सना की जा रही थी। राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय दोनों सत्रों पे इसकी भर्त्सना की गई है, इसकी बुराई की गई है, इसको कंडम किया गया है, जो कि बहुत अच्छी बात है। लेकिन बहुत सारे कहते हैं कि हम दुखी हैं, आंखें हमारी नम हैं। आंखें नम करने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि जिस कार्य के लिए उन क्षत्रियों ने पैरामिलिट्री फोर्सेज ज्वाइन की, आर्मी ज्वाइन की, वो अपने जीवन का सर्वोच्च बलिदान दे करके गए हैं। तो मुझे नहीं लगता कि हमें शोक करना चाहिए, बल्कि हमें हर्ष करना चाहिए कि वो अपने मकसद में कामयाब हुए और अपने जीवन का सर्वोच्च बलिदान हमारे देश की रक्षा और सुरक्षा करते हुए दे के गए हैं। वह हमारे लिए पूजनीय हैं, सम्माननीय हैं, इसलिए उनके ऊपर शोक करना बिल्कुल भी उचित नहीं है। गीता कहती है कि शरीर मरता है, नश्वर शरीर है, आत्मा तो अजर अमर नित्य अभय पवित्र है, यानी कि जिसका कभी नाश ही नहीं हो सकता। तो जो जिसका नाश हो ही नहीं सकता, जो नश्वर नहीं है, उसके लिए किस प्रकार का आप शोक करेंगे। दूसरा, इसी बात को कोट करना चाहूँगा जिससे जो आगे वाला जो श्लोक है, बहुत सारे व्यक्ति फेसबुक पे, व्हाट्सएप पे सब जगह लिखते हैं रिप, आर आई पी, ये इंग्लिश का शॉर्ट फॉर्म है। इसका अर्थ है रेस्ट इन पीस, अर्थात आराम से विश्राम करो, शांति से विश्राम करो या आराम करो, इसको आप कैसे भी समझ सकते हैं।
यह हमारे हिंदू धर्म की मान्यता नहीं है। भारतीय जो दर्शन है, इंडियन जो फिलोसफी है, जिसमें योग भी है, सांख्य भी है और जितनी भी इंडियन फिलोसफी है, इंडियन फिलोसफी में पुनर्जन्म की अवधारणा को माना गया है। ये हम सब योग के विद्यार्थी मेरे से बहुत सारे जुड़े हुए हैं, उनके लिए भी मैं बता दूं तो योग के विद्यार्थियों को पता है कि पुनर्जन्म होता है, पहले भी जन्म हुआ है, अब भी इस जन्म में है, आगे भी कोई हम जन्म लेंगे। तो रेस्ट इन पीस का मतलब है, आप ईसाई जो धर्म है और जो मुस्लिम जो धर्म है उनके अंदर मान्यता है, वो कब्र में दफनाते हैं, हम हमारा जो शरीर होता है, मृत जो शरीर होता है, उसको हम जलाने का काम करते हैं। तो जो चीज़ जल गई यानी कि वो नश्वर थी, और जो आत्मा है वह उसको जलाया नहीं जा सकता, किसी शस्त्र के द्वारा काटा नहीं जा सकता, पानी के द्वारा उसको गीला नहीं किया जा सकता, वायु के द्वारा उसे सुखाया नहीं जा सकता। जब किसी अस्त्र शस्त्र से काटा नहीं जा सकता, गीला नहीं किया जा सकता, यानी कि वह पूरी तरह से विकार रहित है। और जो जो चीज़ विकार रहित है, हम कहते हैं कि परमात्मा उन सबकी आत्माओं को शांति दे, हम उनकी आत्मा की शांति के लिए दो मिनट का मौन करेंगे। ये एक आम प्रचलन हमारे समाज में फैली हुई है और बहुत बड़े स्तर पे ये किया जा रहा है। लेकिन मैं योग का विद्यार्थी हूँ, योग का अध्यापक हूँ, इसलिए मैं चाहूँगा कि आप इसकी बारीकी को समझें। आत्मा की शांति के लिए प्रयास किया जाना, आत्मा की शांति के लिए यज्ञ किया जाना तार्किक नहीं है, तर्कसंगत नहीं है। जब आत्मा अशांत ही नहीं होती तो उसकी शांति के लिए यज्ञ किस लिए? जब आत्मा विकार रहित है, अशांति, लोभ, क्रोध, मोह, अहंकार, ये क्या है? ये विकार है। अशांति क्या है? अशांति का अर्थ दुख, तकलीफ, कष्ट। जब व्यक्ति कष्ट में, जो चीज़ कष्ट में आ ही नहीं सकती, आत्मा विकार रहित है, जब आत्मा को कष्ट होता ही नहीं, आत्मा मरती ही नहीं, आत्मा को तकलीफ होती नहीं, आत्मा को दुख नहीं होता, आत्मा जब अशांत होती ही नहीं, तो जो चीज़ अशांत हुई ही नहीं, उसको <coughs> उसकी शांति के लिए प्रयास किस बात का किया जाना चाहिए? ये एक विषय है। आप इस पे मनन करोगे, सोचोगे, विचार करोगे तो आपको इस बात का पता चलेगा। दूसरा, सब लिखते हैं रिप, आर आई पी, जो मैंने अभी बताया, वो मुस्लिम धर्म के अनुसार या ईसाई धर्म के अनुसार तो सही लगता है, क्योंकि वो मुर्दे को दफनाते नहीं हैं, दफनाते हैं, वो जलाते नहीं हैं। हम मुर्दे को जलाते हैं, दफनाते नहीं हैं। हम पुनर्जन्म की मान्यता में को में विश्वास रखते हैं, वह पुनर्जन्म की मान्यता में विश्वास नहीं रखते। उनका कहना है जब कयामत का दिन आएगा तो ये जितने भी गड़े मुर्दे हैं सब पुनर्जीवित हो उठेंगे। वो पुनर्जीवित होते हैं या नहीं होते, इस विषय पे मैं नहीं जाना चाहता। ये आप सबने भी देखा है कि ऐसे कोई भी जो मुर्दा होता है वो कभी जीवित नहीं होता।
आज तक कोई नहीं हुआ। इसलिए हम, हमारी जो मान्यता है वो बिल्कुल साइंटिफिक है, हम उसको मुर्दे को जलाते हैं। रिप बहुत सारे आत्मा की शांति के लिए और जो लिख, रिप लिखते हैं उनके लिए मेरा ये मैसेज है कि कम से कम जो हिंदू धर्म की मान्यताओं में विश्वास रखते हैं, इंडियन फिलोसॉफी को जो मानते हैं, वो रिप ना लिखें कृपया करके। और रिप लिखना कहीं ना कहीं आप अपनी संस्कृति के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं और आप एक जो सदियों से भेड़ चाल चली आ रही है उसका आप भागी बन रहे हैं, इसलिए उसका भागी बनने की आवश्यकता नहीं है आप सबको। और जो कल हमला हुआ है उसका हमारी सरकार, हमारे देश के सैनिक उसका ज़रूर उसका बदला लेंगे और बदला लेंगे। सैनिक का काम होता है अपने देश की सुरक्षा और सुरक्षा के लिए सारी चीज़ें करना, वो सब करेंगे, हमें उनको सलाह देने की आवश्यकता भी नहीं है। और विशेष करके किसी सरकार को भी कोसने की ज़रूरत नहीं है, किसी पक्ष को, विपक्ष को, किसकी कमी रही किसकी नहीं रही, वो एक अलग विषय हो जाता है। इसलिए आप सब योग के विद्यार्थी हैं, इसलिए मैंने जाना कि इस श्लोक की व्याख्या आपके सामने करूँ दूसरे अध्याय के बत्तीसवें श्लोक की, जिससे आपको पता चले कि बहुत ही भाग्यशाली थे वो हमारे जो बयालीस जो सैनिक थे, बहुत ही भाग्यशाली थे, बहुत बड़े क्षत्रिय थे, जो उनके हिस्से में ऐसा मुकाम आया कि बिना चाहते हुए भी उनको शहादत मिली, भले ही वो कायराना तरीके से मिली हो। कल किसी ने मेरी पोस्ट पे कमेंट भी किया कि ये युद्ध थोड़ी है, इसको युद्ध थोड़ी कहते हैं। मैंने उसको रिप्लाई किया कि युद्ध किसी भी तरीके से हो सकता है। जब एक सैनिक सैनिक बनता है तो 24 घंटे युद्ध के फॉर्म में ही रहता है, कहीं से भी किसी तरह से भी आक्रमण हो सकता है, हमला हो सकता है, और उसका जवाब देने के लिए हमेशा उसको तत्पर रहना चाहिए। दूसरा, बात करें कि ये कायराना हमला था, हमला था, कायराना था, कुछ आमने सामने के हमले होते हैं, कुछ कायराना होते हैं, लेकिन वीर गति को तो प्राप्त हुए ही हैं, उन्होंने सर्वोच्च बलिदान दिया ही है। भले ही वो महाभारत के युद्ध में आप देखें कि अभिमन्यु को धोखे से मारा, या द्रोणाचार्य जी को झूठ बोल करके मारा गया, या कर्ण को मारते हुए छल किया गया, वो एक युद्ध की नीतियाँ होती हैं। जब सामने वाला देखता है कि बहुत ताकतवर व्यक्ति है, उसको ख़त्म करने के लिए वो कहते हैं कि ये न केन, ये न केन प्रकरण, यानी कि किसी न किसी प्रकार से उस कार्य को करना होता है। जिस प्रकार आप देखेंगे कि भगवान राम ने बाली को मारने के लिए छुप करके सहारा लिया, छुप करके उनको तीर मारा, क्योंकि बाली इतना बलशाली था कि जो भी उसके सामने आता तो वो उसकी आधी शक्ति को खींच लेता था। अब आप कहेंगे कि ये धोखा है, लेकिन बाली दुष्ट था, बाली ने दुष्टता की, अपने भाई की पत्नी को का हरण किया, अपने भाई को मार पीट करके भगाया, उसका राजपाट उससे छीन लिया। तो जो अन्याय करेगा, अन्यायी को हराने के लिए कोई कहते हैं ना, ये न के न प्रकरण, किसी न किसी प्रकार से उसको हराना आवश्यक है, नहीं तो समाज के लिए नासूर होता है। इसलिए हम भी जब हमारी सैनिक कार्रवाई करेंगे, वो किसी प्रकार की भी सैनिक कार्रवाई हो, हमें उसका समर्थन करना चाहिए और उसमें हमें किसी प्रकार का किंतु परंतु लेकिन नहीं होना चाहिए।
इसलिए दो विषय थे कि एक रिप को आप समझें कि रिप हमारी भाषा में नहीं है, हमारी आत्मा में, हमारी भाषा में उनको शत शत नमन है। और जो आत्मा कभी पैदा ही नहीं हुआ, जिसने कभी जन्म ही नहीं लिया, जो विकार रहित है, तो उसकी शांति कैसी, उसकी अशांति कैसी, और उसकी प्रार्थना करने का कोई औचित्य नहीं होता और उसके लिए कोई शोक प्रकट करने का भी विषय नहीं है। इसलिए आप सभी योग विद्यार्थियों को, क्योंकि गीता पे कमेंट्री है और गीता की मान्यताओं पे हमारा देश आधारित है, हमारा जो मानसिक जो जो हमारा मनोविज्ञान है उसके ऊपर आधारित है, इसके इसलिए इस व्याख्यान को लेकर के आपके सामने प्रस्तुत हुआ हूँ। आशा आपको अच्छा लगा होगा। और यदि आपको कोई जिज्ञासा है इस विषय पे, कोई कमेंट आपका है, या कोई आप इस विषय पे बात अपनी कहना चाहते हैं, या कोई आपको प्रतिक्रिया देनी है, तो आप हमारे नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।